आज का लाइव अपडेट हम बेगल के साथ शुरू कर रहे हैं। बेगल का मैंने आपको बताया था, बड़ा ही बड़ी ही हाई एनर्जी है। हम इसके लिए अभी भी घर ढूंढ रहे हैं। तो शाइनी इसको वॉक पे ही ले जाने लगी थी, तो मैंने कहा पहले मैं आपको इससे मिलवा दूं। हमारे पास इस समय चार ये कलुए हैं, एक ये मिनी है, मिनी की अडॉप्शन हो चुकी है। बाकी जो दो काले कुत्ते हैं, मॉनसून है, हनी है, दोनों अडॉप्टेड हैं। तो आइए मैं आपको सबसे मिलवाता हूँ। सबसे पहले तो ये मैं आपको काव एरिया में ही सबसे मिलवाऊं। हनुमान जी तो आपको लगता होगा जैसे हमने अडॉप्ट ही कर लिया है, पर ऐसा नहीं है। अब जैसे जैसे मॉनसून ख़त्म हुआ है, इसका भी इन्फेक्शन काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है। बाय the way साथ साथ मेरे साहिल है, ताकि मुझे कोई भी डाउट हो तो मैं आपको बता सकूं। तो इसका इन्फेक्शन काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुका है और अब ये कब तक रिलीज हो जाएगा साहिल?
दो तीन हफ्ते में।
अभी भी इसको दो तीन हफ्ते लगेंगे। वेट, ये डार्क चॉकलेट की मॉम है ना, नाम नहीं ले सकते इसका। तो ये जो डार्क चॉकलेट की मदर है, ये लगभग लगभग हील्ड है। अब एक बार ये हील हो जाती है पूरी, तो फिर ये और डार्क चॉकलेट दोनों रिलीज हो जाएंगे। जिन्होंने कुकी को अडॉप्ट किया है जंग बहादुर जी ने, वो डार्क चॉकलेट को भी अडॉप्ट करना चाहते हैं। इसका नाम हमने पहले बम्पी रखा था, इसके हम्प पे एक चोट है, पर अब इसका नाम मैंने अपने दोस्त के नाम पे रोहित भारती रख दिया है। इसका वुंड बहुत ही अच्छे से हील हो रहा है और जैसे जैसे बेहतर फील कर रहा है, ये थोड़ा देखना लड़ाई झगड़े के मूड में आ रहा है। ओके, ये पालमपुर कब जा रही है साहिल? ये भोंपू है, अगर आपने हमारे वीडियो नहीं देखे, ओ इसका तो ये काफ़ी ऑलरेडी थोड़ा ऐसा लग रहा है जैसे श्रिंक हुआ है, तो इसको फिर भी सर्जरी की ज़रूरत पड़ेगी।
हाँ जी कम हो गया। हाँ जी सर।
और ये कल जा रही है पालमपुर,
नहीं दस दिन बाद आएगी मतलब।
जब तक इन्फेक्शन क्लियर नहीं होता। तो ये भोंपू है, भोंपू की जो बेटी ने आना था वो भी अभी तक आई नहीं है। आज कल में हमारी उम्मीद है कि वो आ जाएगी। आप देखेंगे कि इसको थनों में बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेशन है और फिर इसको अबैंडन कर दिया गया है। और आपको कहीं भी सन्नाटा नहीं दिखेगा। सन्नाटा वो था जिसके खुर में चोट थी, उसने ऐसा ही शू पहन रखा था। सन्नाटा ठीक होके रिलीज हो गया है। इसके अलावा जो पहलवान और सोनू है वो हमारे पीछे परमानेंट रेजिडेंट्स के साथ मूव कर दिए गए हैं। Not that कि हमने उनको अडॉप्ट कर लिया है, पर हमारे पास यहाँ जगह कम हो गई है। साहिल, ये बेचारी का पैर, ओ बेचारी का <laughs> कैमोफ्लाज वाली इन्होंने ये वेट वेट बैंडेज है, वेट रैप, वेट रैप है, ताकि ये, ये इसकी क्या रिकवरी चल रही है,
बेटर है। ये अभी एक्सरे के लिए जाएगी मतलब पंद्रह दिन बाद एक एक हफ्ते बाद
कब? तो एक बार बेचारी का एक्सरे हो जाता है, अगर ये ठीक हो गई है तो फिर हम इसको रिलीज कर देंगे।
रिलीज है।
और डीजल, डीजल भी लगभग हील्ड है और बाहर है, तो वहां पे चलते हैं।
डीजल बाहर है।
ओके, इसके अलावा मैं आपको मोरिंगा का इन्फेक्शन पहले से तो बेटर है। मोरिंगा ने पालमपुर की अभी हमारी डेट तो नहीं सेट हुई, हाँ?
बेड में तक जाना है। वेडनेसडे तक जाना है।
ओके तो हमारे पालमपुर ट्रिप्स काफ़ी हैं। बाय द वे कल भी हमारा एक पालमपुर ट्रिप था एक डॉग के लिए और वो डॉग पकड़ में नहीं आया, उसकी आई बॉल बाहर है। रिंकी स्टरलाइज हो गई है और ये जो आप देखेंगे, हमने इसको जो कॉलर पहना रखा है, इसको हम, मैं पहले ही बता चुका हूँ, ये दिख नहीं रहा। ओके थैंक्स रिंकी। ये एक बाइट नॉट हमने कॉलर इसको पहना रखा है ताकि ये अपना इंसिजन लिक ना कर सके। नहीं दिख रहा। खैर तो रिंकी भी स्टरलाइज हो गई है। आपको बताया था गुब्बारा स्किन कंडीशन का आया था, अब इसकी पहले से कितनी ज़्यादा बाल आ गए हैं। ये, ये लेकिन अभी भी इसका बिहेवियर नहीं इतना चेंज हुआ। बेगम लगभग हील्ड है और
कल जाएँगे पानी
इसने कल जाना है तो कल पालमपुर जाके बेगम फाइनली मेरे ख्याल से अडॉप्टेबल्स के साथ मूव कर दिया जाएगा। तब इसका ये जो इरिटेटिंग कोन है ये भी उतार दिया जाएगा। शायद आपको आज पहली बार इसकी जो लेग है विदाउट बैंडेज दिख रही है। बाय द वे अगर आप हमसे पहली बार जुड़े हैं, ये राधा है, राधा हमारी पैरावेट है, पड़ोसन भी, और डॉक्टर अंकित। डॉक्टर अंकित मेरे केफीर के बिगेस्ट कस्टमर हैं। मैंने पाइनएप्पल केफीर बनाया बाय the way doctor Ankit, आपको ट्राई करना होगा। अमित की फेवरेट डॉली है। अमित जो है ना बड़ा टफ बनता है, ऐसे दिखाएगा नहीं कि जैसे मुझे जानवरों से प्यार है। <laughs> अमित का बस चले तो डॉली को चंबा ले जाए। खैर, ये रहा चेस्ट की चेस्ट की एक नई इंजरी हो गई है साहिल।
नहीं ये पुरानी है।
ओके, पुरानी है पर इस पर बैंडेज करनी हमने बंद कर दी है, तो ये इसलिए नई लग रही है। ठीक है, देवयानी का तो हम कुछ आपको दिखा नहीं सकते, इसका तो शू ही है, जब तक ये शू नहीं उतरेगा तब तक नहीं पता लगेगा।
ठीक है जी।
और कोलगेट भी आज आप पहली बार बिना शू बिना बैंडेज के देख रहे हैं, विच इज गुड न्यूज. तो यानी कि अब ये हीलिंग के बहुत करीब है। मैं साहिल से कोई एस्टिमेट नहीं लूंगा, लेकिन इसके एस्टिमेट्स का तो खैर कोई मतलब होता नहीं है। चैम्प से मिलते हैं, चैम्प अंदर ही है। चैम्प आपको पता होगा कि घोड़ा है ये जो चैम्प सिद्धबाड़ी निर्वाणा से आया था ना, सिद्धबाड़ी के आगे जाके टंग निर्वाणा है, ये वहां से आया था। तो चैम्प का हम ये देख रहे थे कि शायद स्प्लिंट से ये हील हो जाए, पर इसका इन्फेक्शन बढ़ गया है और ये पालमपुर ले जाके जहां तक मुझे लगता है इसकी एम्प्यूटेशन करनी पड़ेगी, और एम्प्यूटेशन के बाद फिर वही प्रोस्थेटिक वाला मामला चलेगा। यहाँ पे तो अभी हमारे पास कोई जुगाड़ है नहीं, तो देखते हैं। अगर आपको कोई किसी को आप पर्सनली जानते होंगे तो बताइएगा। साहिल, चैम्प की आंख में भी प्रॉब्लम है ना, तो इस आंख से इसको बिल्कुल ही नहीं दिखता, करेक्ट?
हाँ जी एक आंख। थोड़ा बहुत दिखता है।
इसकी ये आंख जो है ना, इसकी ये अंदर चली गई है।
अंदर चली गई।
खैर I don't know मतलब वही मैं कहता हूँ ना, हमारे पास समस्याएँ ज़्यादा हैं। अच्छा वो अभी भी एट्रोपिन पे ही है। गंधारी जो है अभी भी एट्रोपिन पे ही है और इसीलिए ये अंदर है। तो लेकिन अभी हमें ये नहीं बताना कि कोई इंप्रूवमेंट है या नहीं है साहिल।
पालमपुर जा रही है।
कल ये पालमपुर जा रही है तो वहाँ पे पता लगेगा कि इसकी इंप्रूवमेंट है या नहीं है। ओके तो अब हम डॉग से मिलने चलते हैं। बाय the way आज दो सवालों के भी मैं आपको जवाब दूँगा जब हम आ, पीछे वाले एरिया में चल रहे होंगे। साहिल पीछे वाले एरिया की चाबी है। ये टोफू है। टोफू मैंने आपको बड़ी बारी बताया टोफू मेरी टोफू मेरी फेवरेट है। टोफू ने बड़े सारे लोगों को वीगन कन्वर्ट कर दिया है और बड़े सारे जो अंग्रेज़ आते हैं जो बीफ खाते हैं उनको वेजिटेरियन कन्वर्ट कर दिया इसने। पीछे वाला दरवाज़ा खोल ही दो दौलत राम जी। तो अभी हम काव एरिया में थे, अब हम डॉग एरिया में जा रहे हैं। जो काव एरिया में हमारे कैनल्स हैं ना, वो सिर्फ़ स्टरलाइजेशन कैनल्स हैं। पिंकी अभी भी फ्रेंडली नहीं हुई है, नहीं हुआ है एंड लेकिन इसकी स्किन डेफिनेटली पहले से मच बेटर है। तू कुछ कहने लगा था?
नहीं हो गया फ्रेंडली बिल्कुल थोड़ा।
हो गया साहिल के साथ फ्रेंडली हो गया क्योंकि बड़ी बारी साहिल की एडवाइस मांग के कि हाँ हाँ डॉली फ्रेंडली हो गई है, मैंने अपनी उंगली चबवाई है। मैं इसका नाम भूल जाता हूँ यार, पर ये हाँ? आ, तो डग का क्या है? डग की इंजरी तो हील हो गई थी, अब ये डग स्टरलाइज है, इसने कोन ऑफ़ शेम पहना हुआ है। डग ने फिर से एक और कोन एक्चुअली मैं देख रहा हूँ तोड़ दिया है, और ये जैसे ही हील हो जाएगा, मेरे ख्याल से अब डग नेक्स्ट अपडेट में नहीं होगा ना, डग रिलीज़ हो चुका होगा। पर्वत जो है, एक ये पर्वत है, पर्वत जो है इसकी फिजियोथेरेपी शुरू हो गई है, इसने चलना शुरू कर दिया था। हमने एक अपडेट भी डाला था अपने टेलीग्राम पे और फ्रेंड्स ऑफ peepal farm पे भी डाला था। By the way friends of peepal farm हमारा ग्रुप है Facebook पे, आप उससे जुड़िएगा और टेलीग्राम पे भी आप peepal farm की सर्च कर सकते हैं। Telegram is a better version of WhatsApp, जिसमें फुल फुल रेज वीडियो जा सकते हैं। तो पर्वत की फिजियो शुरू हो गई है, एक बार ये बिल्कुल ठीक हो जाता है तो इसकी स्टरलाइजेशन होगी। और ये है एक empty kennel, which is a good news कि यानी कि कोई रेस्क्यू अगर आता है तो हमारे पास जगह है, तो ही हम कल वो रेस्क्यू लेने पालमपुर से भी आगे चले गए थे। हमने गाड़ी भेजी थी, वो हाथ में नहीं आया तो वो अलग बात है। देवदास का मैंने आपको बताया था, ये पालमपुर गया था लेकिन इसका फ्रैक्चर हील नहीं हुआ था, और एक बार इसका फिर पालमपुर जाना है, कल ही जा रहा है, तो कल ये जा रहा है एंड होपफुली that means कि इसका जो प्लास्टर है वो खत्म हो जाएगा ना। ओके, और मैंने जो आपको कहा था बाकी जो दो कलुए हैं,
मानसून।
मॉनसून और हनी बनी, और पीछे कीकी है। तो ये तीनों ऑलरेडी अडॉप्टेड हैं। सिर्फ हम जो घर ढूंढ रहे हैं बेगल के लिए ढूंढ रहे हैं, जो कि ब्लैक फीमेल है। लोगों को तो ज़्यादातर ब्लैक मेल चाहिए होते हैं, तो ही साहिल ने भी पूरे काले कपड़े पहन रखे हैं। <laughs> अच्छा, मैंने आपको ये भी बताया था कि हमारे पास एक मुर्गी को ही दे गए थे जिनको सड़क पे मिली थी मुर्गी, which is a rare thing because stray मुर्गी, स्ट्रे बकरा, स्ट्रे भेड़, स्ट्रे भैंस, सुअर कोई नहीं छोड़ता। पर ये जो इनकी ब्रीड होती है ना, इसको कॉर्निश क्रॉस कहते हैं। और ये जो ब्रीड है ये बड़ी शॉर्ट लिव्ड होती है बिकॉज इनको पैदा ही सिर्फ मारने के लिए किया जाता है। बड़ी दुखद बात है। और इसलिए लोलो की फिर डेथ हो गई है और जो अलिफ, अ, मटको है, मटको फिर से अकेला हो गया है। तो हमें देखना पड़ेगा कि हम क्या करें, इसको कंपनी कैसे दें। मे बी हमें कहीं से कोई देसी मुर्गी लेनी पड़ेगी। तो थोड़ा इस बारे में मैं टॉन हूँ। खैर, मैंने आपको बताया था, ओह मटको यहाँ घूम ही रहा है। हे मटको, शायद ये लोगों के साथ थोड़ा और फ्रेंडली हो जाए ना, तो हम इसको लार्ज एनिमल एरिया में ही मूव कर दें और इसकी सबसे दोस्ती हो जाएगी। नहीं काटता है लेकिन ये ना, तो थोड़ा सा काट भी लेगा तो क्या हो गया है।
बेजा खाता है।
<laughs> खैर, तो अब फार्म का तो मैंने आपको लास्ट टाइम बताया ही था, फार्म में कोई बहुत ज़्यादा चेंजेस नहीं है। हम इस समय पीछे, तू आगे आगे चल ले, ठीक है।
हाँ मैं गेट खोल।
अच्छा, मैं आपको ये, अब हमारी एक क्लीन मिल्क मुहिम चल रही है जो एक पीपल्स मूवमेंट है, जिसमें हम डेयरी वालों से भी बात कर रहे हैं, आम लोग भी वीडियो बना के डेयरी वालों से सवाल पूछ रहे हैं कि भाई बूढ़ी गाय का क्या होता है। तो कई लोगों का कहना है, क्योंकि कई जो, अ, ग्राहक हैं, जो मिल्क कंज्यूमर्स हैं, उनका कहना यह है कि यार अगर हम दूध पीना कम कर देते हैं तो इससे तो और लोग गाय को छोड़ देंगे, गाय कटेगी। तो देखिए एक बात बताइए, आज भी तो हज़ारों गाय प्रेग्नेंट होती हैं, जो हज़ारों बछड़े पैदा होते हैं, या आज भी तो हज़ारों गाय बूढ़ी हो जाती हैं ना, जो आठ साल से दूध दे रही है, अब उसने आज दूध देना बंद कर दिया, वो भी तो कट रही है। तो आप उस बारे में क्यों नहीं सोचते कि जब तक ये प्रकरण चलता रहेगा, साल दर साल बछड़े और गाय अबैंडन होती रहेंगी और कटती रहेंगी। और देखिए, दूध कम कर देने से ऐसा नहीं होगा कि गाय कटेगी, लोग पैदा ही फिर कम करेंगे ना, या ये होगा कि दूध महंगा होगा और वो जो पैसे हैं वो इसलिए इस्तेमाल होंगे कि लोग जो हैं वो बूढ़ी गाय का और बछड़े का रख रखाव कर सकें। बाय द वे, ये बिंद्रेश और दौलत राम ये स्टाफ क्वार्टर्स बन रहे हैं, दिलवर भैया भी इन्हीं के साथ लगे हुए हैं। तो अब हम जो हमारा रेजिडेंट काउ शेड है वहां चलते हैं। और ओह, चार्ली एज ऑलवेज अपना, हे चार्ली, ये देखिए आधी धूप आधी छाया में लेटा है, ये भी इंसानों से फर्क नहीं है, बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड चाहिए इसको भी। <laughs> वो जो आपको दिख रहे हैं पीछे, बाय the way ये राधा का घर है, मैंने कभी आप लोगों को बताया नहीं। राधा हमारी पड़ोसन है, ये तो बताया, पर ये राधा का घर है। ये पीछे किंग है, ये वूली है, पीछे नैनो है, बेबी है, ये सब हमने परमानेंट अडॉप्ट कर रखे हैं। हमारे पास सात गाय बैल हमने अडॉप्ट कर रखे हैं। ये रविंदर है, ये पीछे वाले काउ शेड का ध्यान रखता है, कहता तो एटलीस्ट यही है। <laughs> नहीं नहीं, मैं मजाक कर रहा था। संजू को तो आप जानते ही हैं। हे, संजू को यहाँ क्यों बांध रखा है? अरे पर संजू को एक्चुअली मूव ना करें तो चार्ली रोता है, तो चार्ली को दिख नहीं रहा, लेकिन चार्ली रो नहीं रहा।
पर इस साइड होता है चार्ली वो ठीक रहता है।
हमने क्या करना है, जो परली तरफ भी चेन लिंक लगा के ना, वो एक्चुअली जमीन किराए पे है, किराए पे नहीं मतलब किसी ने हमें दे रखी है फ्री में, जहाँ पे ये गाय बैल चरते हैं, वहां पे चेन लिंक लगा के, ताकि संजू भी वहां खुला घूम सके। ओके, सुंदर को मैंने बड़े टाइम से नहीं दिखाया, सुंदर का कोई अपडेट नहीं है, बस यही है कि सुंदर अपना टाइम काट रहा है। और साहिल इसको बांध क्यों रखा है, लड़ता है?
कीचड़ कुचड़ और सब उधर खेलते लड़ने पड़ जाता है तो मारता है एक दूसरे को, तो इसलिए मैंने
बाय the way ये जो टैंकी है ये शाहपुर से संजय राणा जी ने हमें डोनेट करी है, मैंने आपको बताया दिखाया नहीं था, और यही जानवरों के पानी के लिए ये इस्तेमाल हो रही है। ये तो फराटे का भाई लगता है, इसका नाम सोनू है, राइट? सोनू पहले से बेटर है, लेकिन शू पहना हुआ है तो मैं आपको कुछ दिखा नहीं सकता, जब शू उतरेगा तो ही हो पाएगा जो भी आगे होगा। ओके, हाँ,
पिंक पिंक
पिंकू से तुम्हें ज्यादा, पिंकू की तो इंजरी लगभग लगभग डन है। तो है क्या कि जो भी जानवर लगभग लगभग डन हो जाते हैं उन्हें बहुत ज्यादा मेडिकल केयर की जरूरत नहीं होती ना, तो हम अपने रेजिडेंट काउशेड में मूव कर रहे हैं। बात तो ये ठीक नहीं है, पर क्या करें, ओवरफ्लो इतना है। अच्छा, इसका पहलवान का आपने वीडियो देखा था मेरे Instagram पे, पर्सनल पे देखा होगा कि ये बड़ा ही वो था, उस दिन उठ नहीं रहा था ये, आज तो महाराज खड़े हैं। इसकी चोट ये देखिए, जो पिंक है ये हेल्दी पिंक है, मतलब अब ये हील ठीक हो जाएगा। ये अच्छा है कि ये इसकी चोट ऊपर है, अगर ये जॉइंट पे होती ना तो जहां पे इसका चलना मांस ज्यादा खिंचता तो हील होने में बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है। यही मैं कहता हूं, देखिए एक एक जानवर को महीनों लग जाते हैं ठीक होने में। हमें बहुत जानवरों के लिए मना करना पड़ता है, लोग बहुत नाराज होते हैं, वो कहते हैं तुमने ये खोल रखा है, तुम ये डोनेशंस लेते हो, ये वो। तो मैं यही कहता हूं कि देखिए खोल रखा है, स्वेच्छा से खोल रखा है, ऐसा तो नहीं है ना कि काउ सेस हम कलेक्ट कर रहे हैं, ना हम डोनेशन मांगते हैं। अगर ऐसी बात है मैं आपको डोनेट करने के तैयार हूं, आप एक जानवर अपने पास रखिए, है ना। तो प्लीज अगर आप किसी का मनोबल बढ़ा नहीं सकते तो मनोबल कम मत करिए। जो भी ngo काम कर रहे हैं, इंडिविजुअल काम कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं कि उनको जानवरों से लगाव है, वो किसी का दर्द नहीं देख सकते। उन पे दबाव डालने का प्रयास ना करें, क्या फायदा वो आपको पलट के कुछ अनप्लेजेंट बोल दें। खैर, मैं इसका, ये देवी है ना, डीजल,
ठीक है।
डीजल की तो पूंछ, डीजल अब ये इसकी पूंछ को तो दिखाना बड़ा मुश्किल है, पर जिस हिसाब से डीजल हिला रहा है आप समझ जाइए मतलब कि इसकी पूंछ फुल ऑन काम कर रही है, हील्ड है। मेरे ख्याल से तो ये रिलीज हो सकता है।
है इसका पिंक है अभी नीचे का थोड़ा।
थोड़ा सा पिंक है और अभी भी मक्खियों का मौसम पूरी तरह खत्म नहीं हुआ। काउशेड में तो कोई नहीं है ना। ओ बाय the way मैंने आपको बताया था कि संजय जी ने देखिए कि <laughs> रेगुलेटर ऊपर लगवा दिए थे। अब देखिए कैमरे पे आते हैं ना तो काम होता है, वैसे मैं चिल्लाता रहूं। अब रेगुलेटर नीचे आ गए हैं। तो अब मेरी ओ बाय the way साहिल से भी मेरी कंप्लेन है जो मैं आपको बताता हूं। हमारे साथ एक नए साहब ने ज्वाइन किया, नवीन जी ने, जिन्होंने डॉग फूड देना शुरू किया और साहिल ने उन्हें ये नहीं बताया कि सुबह खाने में गर्म पानी मिलाना होता है। नहीं बताया ना? आ, शर्म कर ले। काउ शेड में तो कोई नहीं है, लेकिन हमारे काउ शेड में देखिए जो हमारे पड़ोसी हैं कृपालु भैया, उन्होंने खूब अच्छे से मिट्टी दे दी है। ओ लाइट ऑन कर रहा है, पंखा ऑन हो गया, ओके लाइट ऑन हो गई। ये हमारा रेजिडेंट काउ शेड है, इसमें फैंस भी लगे हैं, thank you, और खिड़कियां भी हैं वेंटिलेशन के लिए। बहुत ज़्यादा खिड़कियां नहीं कर सकते क्योंकि फिर सर्दियों में बहुत ज़्यादा समस्या हो जाती है, क्योंकि यहाँ ठंड कड़ाके की पड़ती है और हमें गर्म रखने में फिर दिक्कत हो जाती है। अब मैं अपने नोट्स एक बारी चेक कर लेता हूँ कि ऐसा तो नहीं है। ओहो, मैंने आपको टिमसी से नहीं मिलवाया। खैर टिमसी का यही है कि टिमसी क्योंकि बूढ़ी है, उसको दोबारा से इन्फेक्शन हो गया है तो टिमसी आर कैनल्स में मूव हो गई है। उसके लिए भी हम घर ढूंढ रहे हैं, पर मुश्किल है थोड़ा क्योंकि वो अपना आ, आ, सिर्फ यूरिन होल्ड नहीं कर पाती ना, मतलब एकदम निकल जाता है, इनकॉन्टिनेंट जिसे कहते हैं इंग्लिश में। तो मैंने अब आपको सही, और जो टिमसी है वो वैसे हील्ड है पूरी, आ, उसको स्टरलाइजेशन की भी ज़रूरी नहीं है। ये हमें ऐसे पता लगा कि उसके जो कान है उसमें कट है, कान में कट का मतलब कि उसकी सर्जरी किसी ने करी है। ओके, अब मैं कैमरा घुमाता हूं क्योंकि मुझे आपसे एक बात करनी है। तू दरवाज़ा खोलेगा भाई? ओके। लोग आज ही मुझे किसी ने Instagram पे मुझसे पूछा था आप अपनी डाइट के बारे में बात करिए, तो मैं इस डाइट के बारे में तो बात करना चाहूँगा, साथ ही में मैं एक जो भ्रांति है ना उस बारे में बताना चाहूँगा कि वीगन होना बड़ा महंगा है या वीगन होना बड़ा मुश्किल है। हमारा जो फार्म है वीगन है और ना तो ये मुश्किल है ना ये महंगा है। सॉरी मैं अटक गया हूँ, मेरे आगे ट्रैफिक जैम है, दिलवर भैया की रेडी फंस गई है। दिलवर भैया आप लाइव वीडियो में तंग कर रहे हो मुझे। ओके thank you sir. तो हम लोग क्या खाते हैं, हमारी बैलेंस डाइट है जिसमें दाल होती है। अब दाल के साथ आपके रोटी हो जाए या चावल हो जाए, दोनों ही केसेस में ऐसा रहता है कि आपको कंप्लीट प्रोटीन मिल जाता है, क्योंकि जो दाल में, राजमा में, छोले में अमीनो एसिड्स मिसिंग हैं वो आपको गेहूं या जो चावल है या मक्की है उससे मिल जाते हैं। तो ये लेग्यूम्स और जो ग्रेन है इसका जो कॉम्बिनेशन है ये आपको कंप्लीट प्रोटीन देता है।
ठीक है, तो आपका प्रोटीन और कार्ब्स यहाँ से आ गया। उसके बाद आपने जो सब्जी खाई उससे आपको न्यूट्रिएंट्स मिल गए। आपने अचार खाया या आपने मूंगफली के दूध का दही खाया, उससे आपको प्रोबायोटिक मिल गए। चटनी से आपको विटामिन सी मिल जाता है, जिससे कि आपकी आयरन की एब्जॉर्प्शन बढ़ जाती है। तो ये आपकी बैलेंस डाइट हो जाती है। अब इसमें कुछ भी आपको महंगा या मुश्किल लगा, और अगर आपको मेरी बात पे पूरी तरह विश्वास नहीं है ना, तो आप जाइए, आप सड़क पे जाइए, देखिए जो मजदूर लोग काम कर रहे हैं, अच्छे खासे मस्कुलर होते हैं वो, और उनकी क्या डाइट होती है। आपको क्या लगता है कि वो रोज़ चिकन खा रहे हैं? वो सिर्फ दाल रोटी ही अफोर्ड कर पाते हैं, वो पनीर थोड़ा खा रहे हैं, और बिल्कुल फिट रहते हैं बिना पनीर बिना देसी घी के। एक सवाल था मेरी पर्सनल डाइट का, तो मैं नाश्ता नहीं करता, मैं लंच में फ्रूट और पीनट बटर खाता हूँ, और जो मेरा डिनर है वो मैंने जो डिस्क्राइब किया वही खाता हूँ, और मेरा लंच जो रहता है वो होता है एक बजे और डिनर सात बजे, और डिनर के बाद फिर जो है मेरी इंटरमिटेंट फास्टिंग हो जाती है, तो इसलिए मैं ब्रेकफास्ट स्किप करता हूँ। अच्छा, एक मैं आपको जो हमारी प्रोडक्ट टीम में हमारी एक और नेबर हैं, उन्होंने ज्वाइन किया है, वो शिवानी के साथ काम करती हैं, मैं आपको उनसे मिलवाता हूँ और ख़ुद उन्हें ही इंट्रोड्यूस करने देता हूँ। बाय the way, मैंने शायद आपको इस अपडेट में दिखाया था, ये हमारा नया प्रोडक्ट ऑफिस बन रहा है और हमें एक सलोनी करके जो प्रोडक्ट मैनेजर हैं वो ज्वाइन कर रही हैं। फिर रवीना मेरे साथ फुल ऑन हंड्रेड परसेंट आ जाएगी, and then we are gonna start a revolution. <laughs> दीदी आप अपना नाम बताएंगे प्लीज़?
रीना मेरा नाम है।
रीना।
हाँ जी।
तो रीना जो है, रीना मैरिड है, रीना के दो बच्चे हैं ना आपके, तो रीना जो है अब हमारे साथ ये एम्ब्रॉयडरी कर रही हैं, और काफ़ी टाइम से रीना हमारे साथ काम करना चाह रही थी, पर हमारे साथ प्रॉब्लम ये थी कि हमारा काम काफ़ी सीजनल था ना, हम ऑनलाइन चीज़ें बेच रहे थे, हम सिर्फ ऑफलाइन बेचते थे, और उसमें समस्या ये हो गई कि लॉकडाउन हो गया और हमारे पास कोई ऑर्डर्स ही नहीं थे, और वैसे भी वो काम सीजनल था। तो जब से हमने ऑनलाइन काम शुरू किया, हमने एज इन शिवानी ने जब से ऑनलाइन काम शुरू किया और ये हैंडमेड प्रोडक्ट्स करे, एक सेकेंड, तू ये क्या लेके जा रहा है?
मोरिंगा सर।
सॉरी, ये दिखाना बहुत ज़रूरी है। अब ये देखिए, ये बिंद्रेश साहब ने मोरिंगा लीव्स हार्वेस्ट करी हैं। आप लोग भी मोरिंगा का पेड़ आसानी से उगा सकते हैं, ये सुखा के हज़ार रुपये किलो बिक जाता है। हम तो इसको दाल में भी डाल के रोज़ खाते हैं, इससे बहुत ज़्यादा न्यूट्रिशन हमें मिलता है। तो खैर, जब से हमने ऑनलाइन काम शुरू किया और जब से हमने ये हैंडमेड चीज़ें शुरू करी हैं, अब शिवानी जहाँ मेरे ख्याल से शिवानी की जो टीम है उसने कल अपने Instagram पे फ़ोटो डाली थी, अब उसकी टीम में कुल दस लोग हो गए हैं।
खैर, इसी के साथ मैं अपडेट ख़त्म करता हूँ। और अगर आप लोगों के कोई सवाल हैं जो आप चाहेंगे हम एड्रेस करें तो आप या तो नमस्ते एट peepal farm पे ईमेल करिएगा, वहाँ से जवाब ना आए तो आप मुझे डायरेक्ट करिएगा रॉबिन एट peepal farm. और ख़त्म करने से पहले यह है तेंजिन, यह है तुषार, ये हमारे मीडिया टीम के हीरोज़ हैं। हमारी मीडिया टीम बढ़ती जा रही है और बहुत ही जल्द हम डॉक्यूमेंट्रीज भी बनाना शुरू करेंगे। Thank you.